Asalam alikum, kaysay hain aap sab log? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। जी जनाब, आज की वीडियो मैं स्टार्ट कर रही हूँ, सिर्फ shopping की वीडियो है। हम कौन कौन से स्टोर्स गए हैं, सॉरी आज जितने स्टोर्स हम लोग गए हैं उन सब की मैं वीडियोस इसमें डाल रही हूँ ताकि एक कंप्लीट वीडियो हो जाए कि कौन सी चीज़ हमने कहाँ से ली है। अच्छा, कॉस्को सबसे पहले हम आए थे, सबसे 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 इम्पॉर्टेंट रीज़न था कि यहाँ से टाइलनॉल एडविल बच्चों की है जो मिल जाए, और मेरी जो एडविल मुझे चाहिए क्योंकि मुझे माइग्रेन होता है, अगर मैं रेस्ट प्रॉपर नहीं करूँ तो मुझे माइग्रेन हो जाता है, तो उसकी मुझे चाहिए थी क्योंकि मुझे पता था कि पाकिस्तान में जो है वो मेरी नींद पूरी नहीं होनी। तो अफसोस, लेकिन यहाँ पे मिल ही नहीं सकी। यहाँ पे और पता नहीं कौन कौन सी रखी हुई थी, वाइटामिन्स वगैरह की मिल रही थी, लेकिन ना बच्चों की मिली और ना ही मेरी मिली। तो और ये वाला मैंने आपको दिखाया था, मैं लेके जा रही हूँ पाकिस्तान मॉस्किटो बाइट्स के लिए, क्योंकि एवरीवन वाज रिकमेंडिंग के स्प्रे वगैरह लेके आओ। एनीवेज, उसके बाद हम लोग आ गए बच्चों के टॉयज़ के सेक्शन में, और यहाँ से मुझे टॉयज़ लेने थे और मैं पूछ रही थी फ़रहान से, क्योंकि फ़रहान गए थे दो साल पहले, तो मैंने उनसे मैं उनसे आइडिया ले रही थी कौन से बच्चे को क्या चीज़ पसंद है। हम इतने एक्सपेंसिव गिफ्ट्स भी लेकर जाएं और बच्चों जो है ना वो इसको उस चीज़ को एंजॉय नहीं कर सकें, क्योंकि हर जगह के बच्चे डिफरेंट चीज़ें इंजॉय करते हैं। अब तो वो यही कहते हैं यार सारे बच्चे फ़ोन पे खेलते हैं, तो मैंने कहा यार आप रहकर आए हैं, आपको कुछ टेस्ट वगैरह का तो बच्चों को पता चला होगा। तो उन सारी चीज़ों को छोड़ के फ़रहान अपनी चीज़ में लग गए थे कि उन्हें जो है ना वो आइस हॉकी, वो कह रहे थे कि मैं और इंशा जो है ना हम लोग सोच रहे हैं, हाई मैं और इंशा हम दोनों ना आइस हॉकी खेलेंगे। मैंने कहा यार उसको फ़िलहाल <laughs> छोड़ते हैं, पहले मुझे ये बताएं मैं बच्चों के लिए क्या लेके जाऊँ। तो एनीवेज हम लोग ये सारी चीज़ देख रहे थे, उसका तो पता नहीं, लेकिन इज़मा के लिए इतने अच्छे टॉयज़ नज़र आ रहे थे, लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी हैं टॉयज़। सो फिफ्टी एट डॉलर से लेकर हंड्रेड एंड ट्वेंटी नाइन डॉलर्स तक, यानी हंड्रेड एंड थर्टी डॉलर्स तक आपको प्राइस रेंज में मिलेंगे। लेकिन आ, मैं डर रही थी कि मैं अगर इतना मतलब ले भी लूँ मैं और वहाँ पसंद नहीं आए किसी को, और वहाँ के बच्चे मुझे नहीं पता कितने बड़े हैं और किस तरह से मतलब क्या चीज़ इंजॉय करते हैं। तो मैंने ये कहा मैं कॉल करूँगी और मैं पूछ लूँगी भाई किसको क्या अच्छा लगता है, वो ज़्यादा बेटर है मेरे लिए। अच्छा, ये वाली जो जगह है ये ट्रस्ट मी, मुझे नाम पता नहीं क्यों बिल्कुल याद नहीं आ रहा, डिक्सी आउटलेट मॉल गए थे, उसके बिल्कुल बराबर में है। तो इंशाल्लाह मैं दोबारा शॉप का चक्कर लगाऊंगी क्योंकि मुझे यहाँ से घर के लिए कुछ चीज़ें लेनी थी और मुझे प्राइसिंग बहुत अच्छी लग रही थी। तो मैंने यही सोचा था कि मैं यहाँ पे जाऊँगी और आपके साथ दोबारा शेयर करूँगी। यहाँ से मैंने इज़मा इरज के और ऐसे ही ना रेगुलर पहनने के शूज़ वगैरह लिए थे जो दस दस डॉलर के मुझे मिले थे। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी जगह है, तो मैं इसका डिटेल और कंप्लीट मैं इसकी वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि मैंने बस इसलिए छोड़ दी थी कि मैं आके ना दोबारा इस जगह की मैं विंटर में बनाऊंगी, क्योंकि अब ब्लैक फ्राइडे भी आ रहा है। तो ब्लैक फ्राइडे के लिए मैं सोच रही थी कि यहाँ पे जाऊँ और जाकर मैं देखूँ तो सही कि यहाँ पर मतलब ब्लैक फ्राइडे की सेल कितनी क्रेज़ी होती है। तो इस इरज के बूट्स लिए थे मैंने आ, दो लिए थे और टेन टेन डॉलर्स के मुझे मिले थे। और मैंने कहा यार अगर ये सिर्फ घर में भी पहन के खुश होती हैं ना, सो उसको उसके शूज़ बहुत जल्दी मुझे मिल जाते हैं, उसका साइज़ बहुत ईज़िली मिल जाता है, उसका डिज़ाइन बहुत ईज़िली मिल जाता है, उसको बूट्स का बहुत शौक़ है। मैंने कहा चलो यार एटलीस्ट उसका शौक़ तो पूरा होगा। अच्छा जनाब, उसके बाद अब हम आ गए हैं वॉलमार्ट, और ये वॉलमार्ट जो है ये शेरवुड गार्डन्स वाला वॉलमार्ट है। आ, शे, शेरवुड गार्डन्स वाला या Heartland, no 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 no, yes ये हार्टलैंड वाला वॉलमार्ट है। मुझे इसलिए याद आ गया कि ये रोबोट मैंने देखा है ना, तो इससे मुझे याद आ गया क्योंकि वहाँ का वॉलमार्ट बहुत ज़्यादा बड़ा है और वहाँ पे पोछा लगाने के लिए और झाड़ू लगाने के लिए ये रोबोट रखा गया है। सो I don't know, बहुत ही लेज़ी था कोई रोबोट ये वाला, लेकिन मैंने कहा यार डिफरेंट चीज़ है, फरहान को भी दिखाऊंगी मैं कितना यार रोबोट्स आ गए हैं अब सफाई के लिए। सो एनीवेज, मुझे जो है ये फ़रहान की जो बड़ी बहन है उनके सबसे छोटा जो बेटा है, मुझे उसके लिए ये रोबोट बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन फिर अगेन मैंने वापस रख दिया कि मुझे नहीं पता कि उसको ये अच्छा लगे या नहीं। सो, उसके बाद बाद में मैंने कॉल्स वगैरह करके उन लोगों से जो चीज़ें पूछी, उन्होंने जो मुझे बताई उसके अकॉर्डिंग मैंने shopping कर ली। अच्छा बहरहाल वो I think वो वीडियो मैं डाल चुकी हूँ कि मैंने क्या shopping कर ली थी। ये तो मैं आपको दिखा रही थी कि डिफरेंट लोकेशंस पे डिफरेंट चीज़ें क्या मिल रही थी। अच्छा जनाब, तो यहाँ पर है ये पिलोज़, मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे, डेकोरेटिव पिलोज़ हैं, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। आप के घर में मतलब अगर बच्चे हैं तो डेफिनेटली आप ये भी शामिल कर सकते हैं। I know Pakistan में भी कैरेक्टर्स वाइज और वो सारी चीज़ें मिल जाती हैं, लेकिन जब आप खुद कुछ गिफ्ट लेके जाते हैं it's a totally different thing. तो वॉलमार्ट से निकल कर, कॉस्को से निकल कर और वो दूसरी जगह जो भी थी मुझे याद नहीं आ रहा उस जगह का नाम, तो बहरहाल हम लोग काफ़ी सारी shopping करके आए। और ये ना मैं बच्चों से कही थी चलो बेटा आप लोग रखो इसके अंदर सामान, मैं आप लोग की वीडियो बनाती हूँ। और वो लोग बहुत शौक़ से रख रहे थे क्योंकि इतनी सारी चॉकलेट्स थी। अच्छा मैं रेकमेंड ये करूँगी कि आप लोग भी कॉस्को से जाकर shopping करें फॉर चॉकलेट्स, ड्राई नट्स, इन सारी चीज़ों की, क्योंकि यहाँ वहाँ पर जो है आपको एक तो वैरायटी बहुत अच्छी मिलेगी, प्लस आपको बल्क में मिलेगा और आपको जो है ना वो ये नहीं सोचना पड़ेगा यार अब मैं दो डब्बे ख़रीदूँ तो उसमें दस, एक में दस हैं या एक में आठ हैं। तो ये बड़े डब्बे होते हैं, तीस पैकेट्स होते हैं। ड्राई नट्स वाले मैंने पाउचेस के पैकेट्स लिए थे जो मैं इंडिविजुअली देना चाह रही थी और बहुत अच्छे होते हैं। इसमें काजू है और बादाम है और क्या था, चार डिफरेंट पैक्स थे, चार डिफरेंट चीज़ें थी इसके अंदर। सो, आगे मैं दिखा दूँगी आपको अगर मैं जब इंशाल्लाह बनाऊँगी ना कि मैंने बैग्स किस तरह से किस किस में क्या रखा है, तो उसमें मैं आपको दिखा दूँगी।
एनीवेज उसके बाद जो है आ, हाँ उसके बाद ये था कि चीज़ें तो एक जगह से हमें मिल गई। साथ साथ मैंने अपने लिए डिओड्रेंट क्योंकि शादियों वगैरह में भी जाना था और घूमने फिरने भी जाना था और पाकिस्तान का वेदर मुझे नहीं पता था कैसा है, ठंडा है, गर्म है, तो इस वजह से मैं जो है वो डिफरेंट चीज़ें लेकर आई थी ताकि रख लूँ अपने साथ। एनीवेज डिओड्रेंट बॉडी वॉश वगैरह ये सब मैं लेके गई थी यहाँ से अपना, कि वहाँ जाकर मुझे राइट अवे ना इन चीज़ों की के लिए मुझे शॉप ना करना पड़े। और प्लस हमारी यूज़ की हुई भी चीज़ें हैं तो वो ज़्यादा बेटर है। और ड्राई नट्स के जो बड़े वाले बॉक्सेस थे ये मैं हमेशा लेती हूँ जो बुज़ुर्ग हजरात होते हैं उनके लिए। इसके अलावा एक बहुत बड़ी हिट थी जो मैंने कॉस्को से ही ली थी, वो थी खजूर, डिफरेंट टाइप के खजूर थे, उसमें डिफरेंट फिलिंग्स थी। अच्छा ये इज़मा को जो आप बार बार देख रहे हैं, वो इज़मा जो है वो अपनी पिक्चर्स बनवा रही थी, तो मैंने उससे बोला बेटा मैंने बना ली आपकी पिक्चर, अब बस कर दो, लेकिन वो पोज पे पोज दिए जा रही थी और ये वीडियो के आखिर तक ऐसे ही बैठी रहेगी, so <laughs> just ignore her I would say. Anyways तो मैं आपको ये बता रही थी कि बड़े वाले जो पैकेट्स होते हैं, जो वन के जी या वन एंड हाफ़ के जी के पैक्स होते हैं ड्राई नट्स के, वो मैं बुज़ुर्गों के लिए लेती हूँ क्योंकि उन लोगों को बहुत पसंद होता है। जब फरहान भी गए थे तो मैंने इसी तरह से भेजा था और अब मैं जा रही हूँ तो अपनी चीज़ों में मैंने डिफरेंट चीज़ें शामिल की थी। और एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगी कि अगर आप, ये मैंने फ़रहान को भी बोला लेकिन फ़रहान ने मुझे मना कर दिया कि नहीं यार इस तरह से नहीं दो, आ, वो आउटसाइडर्स के लिए अच्छे लगते हैं, लेकिन मैं सिर्फ रिकमेंडेशन के लिए कहूँगी कि जो हंड्रेड वाला बॉक्स मिलता है ना, आप लोग ट्राई करें कि वो वाले हंड्रेड वाले बॉक्सेस बाय करें, आप पर फैमिली के हिसाब से वो भी दे सकते हैं। हंड्रेड या फिफ्टी जो बाहर के हैं आउटसाइडर्स हैं, फिफ्टी या सेवेंटी फाइव वाला बॉक्स दे दें आप उन्हें, सेवेंटी फाइव पीसेस जिसमें होते हैं, और जो घर के लोग होते हैं उनको आप दे दें हंड्रेड वाला जो पीस होता है। उसके साथ साथ आप बड़ी वाली चॉकलेट्स भी रख कर दे सकते हैं, और डिफरेंट चीज़ें होती हैं, सिर्फ चॉकलेट्स तो नहीं होती। सो बस मैं इसीलिए आप लोग को रिकमेंड कर रही थी कि ये चीज़ आप कंसिडर कर लीजिएगा। और ईजी होता है देने में, जैसे आप कह रहे हैं फॉर एग्जांपल सेवन फैमिलीज़ हैं, क्लोज फैमिलीज़ आपकी जिनको देना है, तो आप सेवन के बजाय टेन बाय कर लें, क्योंकि आने जाने वाले या मिलने मिलाने वाले भी होते हैं ना, तो उनको देने में भी आसानी होती है। ओके जनाब, तो मैं वीडियो का इख्तिताम करती हूँ यहाँ पर, और अब हम ऊपर जाएंगे और ये सारी ओपन करूँगी, मैं पहले देख लूँगी, और मैंने लिस्ट वगैरह सारी प्रॉपर बनाई हुई है, मैंने किस तरह से shopping लिस्ट बनाई है वो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी इंशाल्लाह नेक्स्ट टू वीडियोज़ में, किसी भी वीडियो में शेयर कर लूँगी, क्योंकि मुझे पता है कि आ, मैं थोड़ी सी ना इन चीज़ों में थोड़ी ऑर्गेनाइज्ड हूँ ज़्यादा, और मैं लिस्ट बना के काम करना प्रेफर करती हूँ, ताकि उससे मुझे आइडिया ये हो जाता है कि किस कितने लोग हैं, कितनी चीज़ें लेनी है, मैं ओवर बजट नहीं जाऊँ, ये सारी चीज़ें ना, बहुत सारी चीज़ें मिल मिला के आ, हो जाती हैं, I know. और बहुत सारे लोग जो है ना वो सिर्फ अंडर the budget रहकर काम करना चाहते हैं, उनके पास और ऑन टॉप कुछ नहीं होता। जैसे मैं मैं थी तो मैंने ये सोचा था यार मुझे इतने पैसों के अंदर हर हाल में काम करना है, लेकिन फरहान थोड़ा सा ओवर बजट जा रहे थे, आखिर में उनको कहने लगे कि ये भी दे दो, ये भी दे दो। इंसान जब खुद जा रहा होता है ना तो फिर थोड़ा सा वो कहता है यार मैं जा रहा हूँ, मैं वहाँ से यूँ कर दूँगा, वहाँ से वो कर दूँगा। लेकिन जब आप खुद नहीं जा रहे होते तो आपका बस दिल नहीं चाह रहा होता कि आप क्या कुछ ना कर दें अपने घर वालों के लिए। एनीवेज फरहान बहुत मिस कर रहे थे ऑफ कोर्स अपनी फैमिली को, और बच्चे पहली दफ़ा जा रहे थे उनके बगैर। अच्छा, मेरी कोशिश है कि रीज़न जो है वो जो मेरे क्लोज फैमिली एंड फ्रेंड्स हैं वो तो जानते हैं कि क्या रीज़न है कि फरहान ने फ़्लाई नहीं किया, लेकिन I don't know Farhan would be comfortable to share this in on public. So अगर वो कंफर्टेबल हुए तो मैं उनसे बात करके फिर शेयर करूँगी what what was the reason he didn't go. So बस इतना कहूँगी कि वो बीमार है। तो डिटेल में मैं आपको नहीं बता सकती कि क्या बीमारी है जब तक मैं उनसे जब तक मैं उनसे पूछ नहीं लूँ।
और अगर आप लोग के पास कोई गिफ्ट आइडियाज़ है ना, जैसे आप लोग ट्रैवल करते हैं तो अच्छा ये जो है मिक्स हैं, अभी इसमें परफ्यूम्स भी आने हैं, अभी और भी चीज़ें आनी हैं, तो अगर आप ये सीरीज़ वॉच कर रहे हैं तो वॉच करते रहेगा। मैं जल्दी जल्दी सिर्फ इसलिए बना रही हूँ कि जो चीज़ें आ रही हैं ना वो मैं बना दूँ, ताकि बाद में कवर करने में ना आसानी होगी। जब मैं पाउचेज़ बनाऊंगी तो मैं बैग्स दिखा दूंगी आपको। अच्छा, वो एक जूता वो भी लेकर आए हम लोग, ये वाला, ये फरहान है उनके भाई के लिए लेकर आए हम लोग, जिस मैंने अपने लिए लिया था तो फिर उनके दो भाइयों के लिए ले लिया। किसी को हम कुछ दे रहे हैं, किसी को कुछ दे रहे हैं, क्योंकि सब लोग डिफरेंट डिफरेंट है ना। तो किसी को परफ्यूम पसंद है कि जैकेट की किसी को ज़रूरत नहीं, कराची में सर्दी ही नहीं पड़ती और अभी भी सब कह रहे हैं कि गर्मी हो रही है। तो एनीवेज मैं यहाँ वीडियो का इख्तिताम करती हूँ। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और क्या क्या गिफ्ट्स आप दे सकते हैं। मैं बच्चों की एजेस वगैरह भी बताऊँगी जब मैं आप लोग को बाद में बिल्कुल लास्ट में दिखाऊँगी पैक करने के बाद कि किसको क्या दे रहे हैं, तो उसके बाद मैं एज वाइज आपको बता दूँगी। अभी लड़कों के तो गिफ्ट्स लिए ही नहीं हैं, अब आज उनके लिए जाएंगे शाम में, लड़कों के गिफ्ट्स लेकर आएंगे और मेंस, ठीक है ना। फिर इंशाल्लाह मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।